आज अजय सिंह के इकलौती बेटी अमृता का जन्मदिन है, जिसकी तैयारी पूरे जोरों शोरों से हो रही थी। तभी एक नौजवान आदमी अमृता को फूलों का गुलदस्ता देते हुए कहता है, जन्मदिन की बहुत बहुत मुबारकबाद। अमित, तुम लंदन से कब आए? अमित को देखकर अमृता के चेहरे पर खुशी छा गई। अमित बोला, बस जैसे ही पता चला कि आज हमारी प्यारी दोस्त का जन्मदिन है तो हम तुरंत सब काम छोड़कर आपके पास आ गए। दोनों कितने खुश लग रहे हैं ना एक दूसरे से मिलकर। अमित के पापा महावीर बोले, हाँ खुश क्यों ना हो, आखिर दोनों बचपन से बेस्ट फ्रेंड जो ठहरे। अमृता के पापा अजय सिंह मुस्कुराते हुए बोले। तभी महावीर अमृता और अपने बेटे अमित को अपने पास बुलाते हैं। महावीर ने कहा, अजय सिंह, क्यों न इन दोनों की दोस्ती को रिश्तेदारी में बदल दिया जाए? अजय सिंह ने कहा, मैं समझा नहीं। महावीर बोला, मैं कह रहा हूं कि यह दोनों बचपन से एक दूसरे को जानते हैं, पहचानते हैं, तो क्यों ना हम इन दोनों की शादी करवा दें? आपका क्या ख्याल है? अजय सिंह डरकर और चिल्लाते हुए बोले, नहीं नहीं, यह तुमने क्या बोल दिया? सिक्योरिटी, जल्दी से अमृता को मंदिर वाले कमरे में लेकर जाओ, इससे पहले कि वो आ जाए। सिक्योरिटी अमृता को मंदिर वाले कमरे में लेकर जाने लगे, लेकिन कमरे के चौखट पार करने से पहले ही अमृता ने जोर से चीख कर सिक्योरिटी वाले को धकेल दिया। सिक्योरिटी वाले हवा में उड़कर दूर जा गिरे। अमृता डरावनी हंसी से हंसती हुई पीछे मुड़ी। उसका चेहरा डरावना और भयानक दिखने लगा था। थोड़ी ही देर में वह एक खूबसूरत लड़की से एक खूंखार डायन का रूप ले चुकी थी और कुटिल मुस्कान से अजय सिंह से बोली, तुझे क्या लगता है तू अपनी बेटी को मुझसे बचा सकता है? <laughs> पागल बुढ़े, तेरा यह सपना कभी पूरा नहीं होगा। कोई ब्रह्मास्त्र नहीं आएगा तेरे कुल की रक्षा करने, क्योंकि तुम लोगों ने खुद उसे अपने से दूर कर दिया है। अभी तो मैं जा रही हूं, लेकिन मैं वापस आऊंगी। भुगतोगे तुम सब, भुगतोगे।
यह कहकर अमृता बेहोश होकर गिर पड़ी। अजय सिंह ने जल्दी से अमृता को मंदिर के अंदर भगवान के चरणों के नीचे सुला दिया और वापस कमरे से बाहर आ गए। बाहर सब यह जानने के लिए खड़े थे कि यह सब क्या था। अजय सिंह के बाहर आते ही महावीर आश्चर्य से पूछा, यह सब क्या था अजय सिंह? अमृता को अचानक क्या हो गया था? अजय सिंह गंभीर होते हुए बोले, यह सब हमारे परिवार पर लगे श्राप के कारण हो रहा है, जो हमारे पूर्वजों से लेकर अब तक हम भुगत रहे हैं। महावीर बोले, श्राप कैसा? अजय सिंह ने कहा, हमारे परिवार में अगर कोई इकलौता बेटा या बेटी हुई तो वह उसे अपना शिकार बनाता है, इसलिए हमारे परिवार में एक से ज्यादा बच्चे पैदा किए जाते हैं। लेकिन जब अमृता पैदा हुई तो उसकी मां चल बसी, जिससे अमृता भी इस श्राप का शिकार बन गई। महावीर बोला, क्या इसलिए तुम शादी के लिए इनकार कर रहे थे? आज के जमाने में श्राप कहाँ होता है? अजय सिंह ने कहा, होता है, हमारा पूरा परिवार इस श्राप का शिकार हो रहा है। जब भी अमृता के लिए शादी के लिए रिश्ता या शुभ समाचार आता है तो वह चुड़ैल उसे अशुभ समाचार बना देती है। महावीर बोला, क्या इस श्राप से बचने का कोई उपाय नहीं है? देवराज ने कहा। अजय सिंह ने कहा, है, इस श्राप से हमें केवल वही बचा सकता है। महावीर बोला, कौन? अजय सिंह ने कहा, ब्रह्मास्त्र। एक घंघोर युद्ध का आगाज हो रहा था। मित्रों, यहां से कथा रोचक होती जा रही है, गौर से सुनिएगा। एक घनघोर युद्ध का आगाज हो रहा था। राजा वीरमणि की सेना दुश्मनों पर हावी हो रही थी। युद्ध का जैसे अंतिम समय चल रहा था। तभी आसमान में काले काले बादल छाने लगे और जोर जोर से बिजली चमकने लगी। तूफान का सैलाब आने लगा। तभी वीरमणि की नजरें अपने सेना पर पड़ी, जो एक एक करके जमीन पर गिरने लगे। उनके मुख से काले रंग के रक्त निकल रहे थे, जिससे वे सब धीरे धीरे मर रहे थे। सेनापति हैरान होते हुए बोला, यह सब क्या हो रहा है महाराज? हमारी सेना अचानक खत्म कैसे हो रही है? राजा वीरमणि निराश होते हुए बोले, यह सब उस काली शक्तियों की वजह से हो रहा है जो हमारे साम्राज्य को खत्म कर अपना साम्राज्य स्थापित करना चाहते हैं। यह सब हमारी ही गलती के कारण हो रहा है। अगर हम उसके झांसे में नहीं आते तो आज ब्रह्मास्त्र हमारे साथ होते। फिर किसी में इतनी शक्ति नहीं जो हमें हरा सके। ब्रह्मास्त्र लौट आओ, अब तुम ही हमारे साम्राज्य की रक्षा कर सकते हो।
माँ माँ, रोहित चीखते हुए बोला, क्या हुआ बेटा, आज फिर वही सपना देखा क्या? रोहित की माँ उसे चुप कराते हुए बोली। रोहित बोला, हाँ माँ, आज फिर वही डरावना सपना, वही भयंकर युद्ध, फिर सेना का एक एक करके मरना और फिर वही आवाज को पुकारना, ब्रह्मास्त्र लौट आओ। उस सपने के बाद फिर एक सपना दिखाई देता है। रोहित अपने पसीने को पोंछता हुआ बोला, महल के एक अंधेरे कमरे में एक लड़की को बंद करके रखा गया है। वह दरवाजा खोलने की कोशिश कर रही थी, लेकिन दरवाजा नहीं खुला। तभी उसका शरीर बदलने लगा और वह एक खूबसूरत लड़की से एक डरावनी चुड़ैल बन जाती है और दरवाजे को एक झटके से तोड़ डालती है। वह जोर जोर से हंसती है। तभी उसके मुख से एक और आवाज बड़ी मुश्किल से निकलती है, ब्रह्मास्त्र मुझे बचा लो। कौन है ये ब्रह्मास्त्र और क्या हो रहा है रोहित के साथ? मित्रों, कथा में बने रहें। माँ रोहित से बोली, तू सो जा बेटा, आज सुबह ही हम किसी अच्छे साइकियाट्रिक के पास जाएंगे। रोहित फिर अपने सपनों की दुनिया में खो जाता है और सुबह रोहित के मम्मी पापा उसे लेकर एक पहचान के साइकियाट्रिक के पास चले जाते हैं। साइकियाट्रिक बोले, अच्छा तो इसे कब से ये सारे सपने दिखाई दे रहे हैं? माँ बोली, बचपन में कभी कभी रोहित इन सपनों का जिक्र किया करता था, लेकिन अब तो लगभग रोजाना वह सपना इसे दिखाई देता है। पहले तो हमने इस बात पर ज़्यादा ध्यान नहीं दिया, लेकिन अब। साइकियाट्रिक बोला, ओके जस्ट रिलैक्स। अच्छा तो रोहित, क्या तुम इस सपने के बारे में और कुछ बता सकते हो? मेरा मतलब यह सारी घटनाएं तुमने कहीं देखी हो या कल्पना की हो? रोहित बोला, नहीं, ऐसी घटना तो मैंने कभी नहीं देखी और ना ही इसके बारे में कल्पना किया हूँ। हाँ, लेकिन कभी कभी मुझे एक और सपना दिखाई देता है। साइकियाट्रिक बोला, और एक सपना? बताओ कैसा सपना दिखाई देता है तुम्हें? रोहित ने कहा, एक पुराने जमाने की गाड़ी जो जगह जगह से डैमेज हो चुकी थी, उसमें एक पति पत्नी बैठे थे जो दिखने में किसी राजघराने के लगते थे और पीछे एक प्यारा सा बच्चा बैठा डर से कांप रहा था, क्योंकि उसके मम्मी पापा जो बहुत घायल हो चुके थे, किसी तरह अपने बेटे को बचाने की कोशिश कर रहे थे। तभी गाड़ी का बैलेंस बिगड़ा और गाड़ी एक पेड़ से जा टकराया। बड़े मुश्किल से वे तीनों गाड़ी से बाहर निकले। फिर उस आदमी ने अपनी पत्नी से कहा, रुक्मणी, हमारे बेटे को बचाना जरूरी है, क्योंकि अब यही ब्रह्मास्त्र का आखिरी वारिस है। उस कुल की रक्षा करने के लिए इसे जीना होगा। इन दुष्टों का अंत करने के लिए इसे जीना होगा। तुम इसे लेकर यहाँ से चली जाओ, मैं उन दुष्टों को रोकता हूँ। लेकिन मैं आपको इस हालत में अकेली कैसे छोड़ सकती हूँ? रुक्मणी रोते हुए बोली, तुम मेरी चिंता मत करो, तुम हमारे बेटे को एक सुरक्षित स्थान पर लेकर जाओ। अगर ये उन दुष्टों के हाथ लग गया तो उस श्राप से उस परिवार को कोई नहीं बचा पाएगा। जाओ, तुम मेरी चिंता मत करो। साइकेट्रिक हैरानी से बोला, उसके बाद उसके बाद क्या हुआ? रोहित बोला, उसके बाद वह महिला उस बच्चे को लेकर वहां से चली गई। साइकेट्रिक बोला, अच्छा, अपने दिमाग पर थोड़ा और जोर लगाकर बताओ, कोई ऐसी चीज जो तुमने सपने में देखा हो। रोहित याद करते हुए बोले, ऐसा तो कुछ याद नहीं आ रहा। अरे हाँ, लॉकेट। साइकेट्रिक बोला, लॉकेट? कैसा लॉकेट? रोहित बोला, हाँ लॉकेट। उस बच्चे के गले में एक लॉकेट था जिसमें सूर्य जैसा आकार बना था और उस बच्चे का चेहरा मुझे जाना पहचाना लग रहा था। साइकेट्रिक बोला, ओके, तुम थोड़ी देर बाहर गार्डन में घूम कर आओ, तुम्हें अच्छा लगेगा। रोहित के बाहर जाते ही माँ उनसे पूछी, क्या हुआ है डॉक्टर साहब रोहित को? साइकेट्रिक बोला, देखिए, कभी-कभी ऐसा होता है कि हमें पुराने जन्म की बातें या घटनाएं दिखाई देने लगती हैं। इस तरह के केस में इंसान कभी-कभी अपने पुराने जन्म की तरह जीने लगता है। कभी-कभी तो जो कार्य पिछले जन्म में अधूरा रह जाता है वह उसे पूरा करने के लिए फिर से जन्म लेता है और उसे पूरा करता है। इस केस में भी यही कंडीशन है। एक राज परिवार जिसे काली शक्तियों का श्राप लगा है, जिससे बचने के लिए वह राज परिवार अपने रक्षक ब्रह्मास्त्र का इंतजार कर रहे हैं। आप लोगों के चेहरे के हाव भाव को देखकर लगता है कि आप लोग कुछ छुपा रहे हैं। देखिए, अगर आप अपने बेटे को ठीक करना चाहते हैं तो मुझे सच बताएं, जिससे मैं आप लोगों की मदद कर सकूं। रोहित का कंडीशन बहुत खराब होता जा रहा है। रोहित के पापा बोले, डॉक्टर साहब, यह बात तब की है जब हमारी शादी को दस साल हो गए थे, लेकिन हमें एक भी बच्चा नहीं हुआ था। इससे हम बहुत दुखी थे। इसके इलाज के लिए जो कोई भी किसी डॉक्टर, बाबा या मंदिर के बारे में बताते तो हम वहां जाते, लेकिन हाथ सिर्फ निराशा ही लगती। एक दिन मेरे एक दोस्त ने एक मंदिर के दर्शन करने के लिए कहा। हम वहां जाने के लिए निकले। बादल काली घटा से छाए हुए।
बादल काले घटा सी छाई हुई थी। शाम के वक्त में रोशनी थोड़ी थोड़ी ही थी। जब हम एक पहाड़ी से गुजर रहे थे, तभी हमारे सामने एक महिला अपने बेटे के साथ खड़ी थी। हमारी गाड़ी रोकते ही वह हमारे पास आई और बोली, देखिए हमारी जान खतरे में है, आप हमारी मदद कीजिए। रोहित के पापा बोले, बोलो बहन, क्या मदद चाहिए? मैं महिला रोते हुए बोली, मेरे बेटे को आप अपने साथ ले जाइए, वरना वह लोग इसे भी मार डालेंगे। इसका मतलब मैं आप लोगों का बेटा नहीं। रोहित दरवाजे पर खड़ा सब कुछ सुनकर बोला। मां आश्चर्य से बोली, बेटा तुम? इसका मतलब रोहित कोई और नहीं बल्कि वही है, उस राज परिवार का रक्षक। मित्रों, कथा इंटरेस्टिंग रोचक होती जा रही है। बने रहें devvaani चैनल के साथ। अरे बेटा तुम? रोहित की मां घबराते हुए बोली। रोहित हैरानी से बोला, आप लोगों ने आज तक इस सच्चाई से मुझे दूर क्यों रखा? रोहित के पापा बोले, तेरे भलाई के लिए बेटा, हम नहीं चाहते कि जो हाल तुम्हारे माँ बाप का हुआ है वैसा तुम्हारा हो, और इसमें हम दोनों का भी स्वार्थ छिपा था, क्योंकि हमने दस साल तक संतान के लिए तरसे थे। हमें लगा सच्चाई जानने के बाद तुम हमें छोड़ दोगे। बेटा, तुम्हें जरूर मैंने जन्म नहीं दिया हो, लेकिन अपने बेटे जैसा पाला है। तू कहीं हमें छोड़कर तो नहीं चला जाएगा। माँ के आंखों से आंसू बहने लगे। रोहित अपनी माँ को चुप कराते हुए बोला, नहीं माँ, मैं आप लोगों का ही बेटा हूँ, लेकिन मुझे जानना है कि मैं कौन हूँ और मुझे वो सपने बार बार क्यों दिखाई देते हैं। साइकाइट्रिक बोला, काल के ये रचना महर्षि सहस्त्र बाहु ने लिखी है। इसमें ब्रह्मास्त्र के थोड़े से अंश का वर्णन है। शायद महर्षि सहस्त्र बाहु आप लोगों की कुछ मदद कर सकें। रोहित बोला, कहाँ रहते हैं वे? साइकेट्रिक बोला, यहाँ से 200 किलोमीटर दूर एक विशाल पर्वत है, गिर पर्वत। लेकिन वहां पहुंचना काफी मुश्किल है, क्योंकि उस पर्वत के आसपास जंगली जानवर निवास करते हैं। रोहित बोला, मैं जाऊंगा वहां, इस रहस्य को समझने के लिए मुझे जाना ही होगा। मां बोली, नहीं बेटा, वहां बहुत खतरा है, हम तुम्हें वहां नहीं जाने देंगे। रोहित ने कहा, नहीं मां, मुझे जाना ही होगा, नहीं तो इस ब्रह्मास्त्र के जाल में मैं हमेशा हमेशा के लिए फंस कर रह जाऊंगा। लेकिन मैं वादा करता हूं कि मैं लौट कर जरूर आऊंगा।
फिर शुरू हुआ ब्रह्मास्त्र के रहस्य को जानने का सफर। पांच घंटे के सफर के बाद रोहित गिर पर्वत से थोड़ी दूर एक मैदान में पहुंचा। वह आगे बढ़ना चाहता था, लेकिन शाम भी अपने अंतिम चरण पर थी। रात होने वाली थी। रोहित वहीं अपना डेरा जमा कर लेट गया और सुबह होने का इंतजार करने लगा। रात के अंधेरे में एक लड़की के रोने की आवाज सुनकर रोहित की आंखें खुल गई। वह उस आवाज की ओर बढ़ने लगा। कुछ ही दूर पर एक महिला पत्थर पर बैठी रो रही थी। रोहित उसके पास जाकर बोला, कौन हो आप और इस सुनसान जंगल में अकेले क्या कर रही हैं? उधर से कोई जवाब नहीं आया। रोहित फिर से बोला। इस बार वह स्त्री बेहद खौफनाक आवाज में बोली, तुम्हारे ही इंतजार में बैठी हूं, आखिर तुम आ ही गए ब्रह्मास्त्र, लेकिन तुम भी कुछ कर नहीं पाओगे। <laughs> मैं तुम लोगों का पीछा नहीं छोड़ने वाली, मरोगे तुम सब, मरोगे। ऐसा कहकर वह पीछे मुड़ी। उसका चेहरा बेहद खौफनाक था, जिसे देखकर रोहित नीचे गिर पड़ा। जिसे देखकर रोहित नीचे जमीन पर गिर पड़ा। वह चुड़ैल रोहित के ऊपर चढ़कर उसका गला दबाने लगी। नहीं नहीं, छोड़ दो मुझे, रोहित चिल्लाते हुए उठ बैठा। यह सपना तो बेहद खौफनाक था, रोहित पसीना पोंछते हुए बोला। तभी उसके आसपास से कुछ अजीब सी आवाजें आने लगी। वह धीरे धीरे टेंट से बाहर झांक कर देखा तो कोई नहीं था। तभी अचानक वहां शेरों का झुंड आ पहुंचा और रोहित को चारों तरफ से घेरने लगा। रोहित डरते हुए बोला, हे भगवान, अब क्या करूं, यह तो मुझे कच्चा चबा जाएंगे। तभी सभी शेर रोहित की ओर दौड़े और रोहित भगवान का नाम लेकर पीछे से निकलकर पर्वत की ओर भागने लगा। लेकिन थोड़ी ही देर में बाकी शेर भी उसके पीछे पड़ गए। मुश्किल से चार पांच कदम पर्वत की सीमा से दूर थे कि एक शेर छलांग लगाकर रोहित के ऊपर चढ़ गया और उसके छाती पर चढ़कर रोहित के ऊपर अपने नुकीले पंजे और दांत से उसका शरीर फाड़ने के लिए आगे बढ़ा। उसके बाकी साथी जोर जोर से दहाड़ रहे थे। तभी रोहित जोर से चीखा, बचाओ। मित्रों, इस कथा को पूरा सुनिएगा, devvaani चैनल के साथ बने रहिएगा।
दोस्तों, आपको यह कथा कैसी लगी, अपने विचार और सुझाव कमेंट में जरूर दें। हमारी कथाओं को लाइक करें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना न भूलें, हमारी कथाओं को शेयर जरूर करें जिससे लोगों को अच्छा ज्ञान प्राप्त हो। जय श्री राम भक्तों।